हाई फ्रेंज मजरासी स्वात में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मटन दम बिर्यानी सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल में लें 500 ग्राम मटन अब इसमें डालें अद्रक लहसुन का पेस्ट इसे बनाने के लिए हमें चाहिए लहसुन 12-14 अद्रक तीन इंचेस सौं आधा चोटा चमज जीरा एक चोटा चमज लॉंग 6 से साथ और इन्हें अच्छे से पीस ही अब दालें दो बड़ा चमज फ्राइड आउनियम तीन बड़ा चमज कटा हुआ धनिया पत्ता एक बड़ा चमज कटा हुआ पुदीना चार हरी मित्स तीन चोटा चमज तेल नमप स्वाधनसा, आधा नेवुकरस, चार चोटा चमच गाड़ा दही, एक चोटा चमच लाजमेच पाउडर, एक चोटा चमच धनिया पाउडर, आधा चोटा चमच हल्दी, दो चोटा चमच बिर्यानी पाउडर, इसे बनाने के लिए मैंने यूज किया है एलाइची 6, च पत्ता, एक दालचीनी, एक इंच, और इन्हें अच्छे से पीस लें, अब दाले एक चोटा चमच घी और अच्छे से मिलाने, अब इसे कवर करके 30-70 मिन के लिए मैनेट कर लिए, आप इसे फिर्ज में भी रख सकते हैं, आईए अब चावल पका लेते हैं, इसके लिए ल जीरा, एक तेज पत्ता, और अच्छे से मिलाने, इसे 10 मिन के लिए उबालने, अब डाले धोया हुआ दो कब बासमिती चावल, और चावल के 80 प्रतिशत पकने तक पका ले, कुकर को एक छोटा चमच घी से ग्रीस कर ले, मैनेट के गए मिश्रन को फिर्ज से निकाल के इस इसके उपर डाले पकाया हुआ चावल, और इलाते हुए फैलाते रहे, इसमें डाले एक चोड़ा चमच अलाइची पावडर, एक बड़ा चमच घटा हुआ धनिया पत्ता, एक बड़ा चमच फ्राइड ओनियम, तीन चोड़ा चमच घी, और इसे अलमिनियो फॉयल के ती अब इसे 15 मिंट के लिए माधियम फ्लेम में और 40-45 मिंटों के लिए कम फ्लेम में पका लें, अगर आप पत्ला पैन यूज़ कर रहे हैं तो इसे तवे के उपर रखके पका लें, पकने के बाद 10 मिंट के लिए रख लें और फिर त्यान से एक एक करके अलमिनियो फॉयल क राइता और बैंगन दाल्चे के साथ सर्व करें दही में मैनिट करने के कारण मटन और नरम हो जाता है, इसलिए और अच्छे रिसल्ट के लिए इसे राद भर मैनिट कर लें अब आसमती चावल को जल्दी पकने के लिए 30 मिंट के लिए भिगो के रख सकते हैं दम बिर्यानी बिनाने के लिए हमेशा ताजा मटन निर्स करें पैन को अच्छे से ढख लें ताकि बाब बहार न निकले नहीं तो चावल ड्राई हो जाएगा और दम बिर्यानी के पकने का टाइम इस क्राइटेरिया पे ही डिपर्ण करता है अगर आपको रिष्पी पसंद आई है तो उस वीडियो का लाइक करें और मद्राशी स्वाच चैनल को सब्सक्राइब करना ना खुरें धन्यवाद